Welcome to our new video aspirants. ये मैनेजमेंट का हमने सेकंड पार्ट बनाया है मैनेजमेंट के टॉपिक का। तो इसमें जो है ऑर्गेनाइजेशनल इंटरनल और एक्सटर्नल इन्वायरमेंट देख लेते हैं। इन्वायरमेंट इंटरनल इन्वायरमेंट में जो है कोई भी कंपनी हो या ऑर्गेनाइजेशन हो तो कंपनी का सबसे पहले कल्चर देखा जाता है। कल्चर में भी जो वैल्यूज़ शेयर्ड हैं, बिलीव्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं, वो सारे इन्वायरमेंट की देख देखी जाती हैं। वो किस तरह के लोग हैं और किस तरह का उनका बिलीव है, उन किस तरह से वो प्रैक्टिसेस करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल क्रिश्चियंस हैं या मुस्लिम्स हैं या हिंदूज़ हैं, किस तरह के हैं, वो चीज़ें देखी जाती हैं। फिर रिसोर्सेज देखे जाते हैं कि ह्यूमन रिसोर्स <clears throat> उनके ह्यूमन, फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजिकल एसेट्स जो हैं वो किस तरह के हैं। तो ये चीज़ें जो हैं इंटरनल एनवायरनमेंट में आती हैं ऑर्गेनाइजेशन के। एक्सटर्नल इंफॉर्मेशन एनवायरनमेंट में क्या है, पेस्टल एनालिसिस किया जाता है। पेस्टल एनालिसिस क्या है, सबसे पहले पी जो है वो पॉलिटिकल, ई जो है इकोनॉमिक, एस जो है वो सोशल, टी जो है वो टेक्नोलॉजिकल और ई जो है वो इन्वायरमेंटल और एल जो है वो legal factors affecting the organization. तो ये सारा जो है सारे सिनेरियोज़ देखे जाते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के इन्वायरमेंट के लिए या कहाँ पे वो सेटल की जाए, ठीक है। फिर मैनेजमेंट प्लानिंग आती है, गोल सेटिंग और डिसीजन मेकिंग। तो मैनेजमेंट में पहले से हम फंक्शन में पढ़ चुके हैं, तो इसमें थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। प्लानिंग जो है वो सबसे मेन होता है आ, काम उनका। प्लानिंग में क्या होता है, सबसे पहले स्ट्रैटेजी जो है कि किस स्ट्रैटेजी से काम करना है या गोल को अचीव करना है वो देखी जाती है। स्ट्रैटेजिक प्लानिंग में क्या देखते हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स देखे जाते हैं और स्ट्रैटेजी सेट की जाती है। <clears throat> Tactical planning की में क्या होता है, इसके मतलब कि तीन प्लानिंग्स हैं। टैक्टिकल प्लानिंग्स प्लानिंग्स में specific actions to implement strategies, मतलब कि कुछ ऐसे एक्शन लिए जाएं जिनको हम हमारी प्लानिंग जो है वो इम्प्लीमेंटेशन में आ जाए, वो काम करे, ठीक है। ऑपरेशनल प्लानिंग में क्या होता है, डे टू डे जो भी टास्क हमने फॉर एग्जांपल किसी भी ऑर्गेनाइजेशन ने अचीव किए उनको टैकल किया जाता है उन प्लान्स को, ठीक है। फिर है हमारे second goal setting. Goal setting जो है वो स्मार्ट क्राइटेरिया के तहत की जाती है, जिसमें स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल और रेलेवेंट और टाइम बाउंड, ये सारी चीज़ें जो हैं वो माइंड में रख के चेकिंग की जाती है, ठीक है। डिसीजन मेकिंग प्रोसेसेस में क्या होता है, सबसे पहले फर्स्ट स्टेप क्या लिया जाता है, steps in decision making, identification of the problem. सबसे पहले जो प्रॉब्लम है उसको आइडेंटिफाई किया जाता है। जिस तरह से अगर आप एग्जांपल लेके समझें कि इसकी एग्जांपल आप साइंटिफिक रिसर्च से समझें, सबसे पहले ऑब्जर्वेशन की जाती है, फिर हाइपोथेसिस किया जाता है, फिर थ्योरी बनती है, फिर लॉ बनता है। इसी तरह से प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया जाता है, फिर सारी इन्फॉर्मेशन को गैदर किया जाता है, फिर उस इन्फॉर्मेशन को इवेल्युएट किया जाता है जिसमें हम जिसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं, ठीक है। फिर है जो भी इसके अल्टरनेटिव निकलेंगे किसी भी प्रॉब्लम को रिज़ॉल्व करने के लिए वो देखा जाता है। फिर मेकिंग अ चॉइस मतलब कि हम ये चीज़ करें या ना करें, थ्योरी अभी नहीं बनी, ठीक है। फिर अब इम्प्लीमेंटेशन एंड एवोल्यूशन के बाद हम सारा प्रोसेस जो है वो सारे स्टेप्स इस तरह से फॉलो किए जाते हैं। <clears throat> फिर आते हैं हमारे strategic management process. Strategic management process की सबसे पहले डेफिनेशन की वो चीज़ होती क्या है। Strategic management is a formulation, implementation और इवैल्यूएशन ऑफ डिसीजन। जो भी हमारे पास कोई भी डिसीजन या कोई भी काम करना होता है तो उसको पहले फॉर्मुलेट किया जाता है, प्लानिंग जिस जिसको हम प्लानिंग भी कह सकते हैं, फिर इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है, फिर इसको इवेल्युएट करके डिसीजन को, जिस तरह से किसी भी चीज़ के बारे में हम मशवरा करते हैं ये करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ठीक है। फिर an action to achieve long term objects objectives in an organization. फिर हम डिसाइड करते हैं या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड करती है, या फॉर एग्जांपल हम ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं तो सारी हम इन चीज़ों को देखकर फिर काम करेंगे, तो ये स्ट्रैटेजीज़ बनती हैं। <clears throat> इस स्ट्रैटेजीज़ में हम क्या करेंगे, मैनेजमेंट प्रोसेस किस तरह से देखेंगे, कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं। सबसे पहले फॉर्मुलेशन, सेकंड है इम्प्लीमेंटेशन और थर्ड है इवैल्यूएशन। <clears throat> फॉर्मुलेशन किस तरह से होगी, developing strategies based on the organization mission and external factors, मतलब कि हम एक्सटर्नल इन्वायरमेंट देखेंगे कि सही है या नहीं है, हमें यहाँ पे ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फिर स्वॉट एनालिसिस होगा तो आइडेंटिफाई स्वॉट एनालिसिस की जो है वो हम लॉन्ग टर्म देख लेते हैं। स्ट्रेंथ है एस से, डब्ल्यू है वीकनेसेस, ओ है अपॉर्चुनिटीज़ और थर्ड है थ्रेट्स। तो ये सारी चीज़ें देखकर हम जो भी प्लानिंग है या फॉर्मुलेशन है वो इस तरह से करेंगे। इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से होगी, executing the chosen strategies effectively. जो भी हमारी स्ट्रैटेजीज़ होंगी हम उसको अच्छे से एग्जीक्यूट करके एग्जीक्यूट करके फिर उसको इम्प्लीमेंट करवाएंगे, ठीक है। फिर है हमारी aligning resources and activities with strategic goals. फिर आती है इवैल्यूएशन किस तरह से होगी हमारी, assessing the success of implement implemented strategies. फिर हम क्या करेंगे, जो भी हमने इम्प्लीमेंटेशन की है स्ट्रैटेजीज़ की उसको हम असेस करेंगे। उसके बाद making adjustment based on feedback and performance matrices matrices, तो जो भी हमारे पास फीडबैक आएगा उसको एवेल्यूएट करके काम आगे देखेंगे, ठीक है। फिर हमारी आती है स्ट्रैटेजिक फार्मूला एंड इम्प्लीमेंटेशन। इसमें आता है सबसे पहले स्वॉट एनालिसिस करेंगे, स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को हम चेक करेंगे और इसके बाद जो है अपॉर्चुनिटीज़ और थ्रेट्स जो होंगी एक्सटर्नल साइड से उसको देखेंगे, स्ट्रेंथ और वीकनेसेस जो है हम इंटरनल साइड्स पे देखेंगे। फिर कॉम्पिटिटिव एडवांटेज जो है उसको हम देख लेंगे कि वो किस तरह से होता है, आ, हम किस तरह से एडवांटेज अपना ले सकते हैं, अपनी स्ट्रेंथ अपनी स्ट्रेंथ को यूनिक कर सकते हैं। फिर है स्ट्रैटेजीज इम्प्लीमेंटेशन एंड चैलेंजेस।
किस कौन कौन से हमारे पास चैलेंजेस आते हैं वो भी देखेंगे। किस तरह से देखेंगे ensuring alignment with organizational culture organization के कल्चर को सामने रख कर कि किस तरह के जो पीपल्स हैं यहाँ पे रहते हैं, उनका कल्चर क्या है। फिर ओवरकमिंग रेजिस्टेंस टू चेंज फिर monitoring and adapting to unforeseen obstacles को चेक करके हम सारी जो एनालिसिस है, इस तरह से हम स्ट्रेटजी को फॉर्मुलेट भी करेंगे और इम्प्लीमेंटेशन भी करेंगे। So that's all for today. If you if you have any question regarding management or strategies, so you can comment in comment section. If you like our video, then like, share and subscribe.